नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मोदी सरकार, गृह मंत्रालय और दिल्ली पुलिस ने उन लोगों पे भरोसा कर लिया जो भरोसे के लायक ही नहीं है, जो वादा खिलाफी करने में माहिर हैं, उनको tractor rally की इजाजत देकर इस तरीके से इस कुचक्र में फंस गई है ये सरकार कि जिसे आप सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे, क्योंकि चार पांच ऐसे डेवलपमेंट्स हुए हैं जो साफ-साफ इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं। ये किसान संगठन जिनके बारे में लगातार ये कहा जा रहा था कि ये पॉलिटिकल पार्टीज के चट्टे बट्टे हैं और दिल्ली के अंदर ये उत्पात मचाने आए हैं, कोई आंदोलन करने नहीं आए हैं, उसकी पुष्टि हो जाएगी। सबसे बड़ी खबर जो मिल रही है वो ये कि जो रूट दिल्ली पुलिस ने तय किए हैं उसको कल ये किसान संगठन वाले नहीं मानने वाले हैं। उस रूट के अलावा भी ये ट्रैक्टर रैलियां निकालने वाले हैं, इसकी डिटेल मैं दूंगा। लेकिन इससे भी खौफनाक खबर ये आ रही है कि किसान संगठनों ने ऐलान किया है कि ये ट्रैक्टर दिल्ली के अंदर तो घुसेंगे लेकिन वापस अपने अपने घरों में नहीं जाएंगे। ये एक फरवरी तक ये दिल्ली में ही रहेंगे, यहीं पे इनका धरना प्रदर्शन चलेगा। और ये चेतावनी दी है किसान संगठनों ने कि एक फरवरी को ये लोग Parliament का घेराव करने वाले हैं। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि आपने किसी शख्स को, किसी संगठन को, किसी आंदोलन को उंगली पकड़ने दे दिया, इन लोगों ने तो गर्दन ही पकड़ ली। अब सरकार क्या करेगी, कैसे इससे निपटेगी, या फिर दिल्ली के अंदर फिर वही होगा जो शाहीन बाग के आंदोलन के बाद ईस्ट दिल्ली के अंदर हुआ था, जिसमें तिरपन लोगों की मौत गई थी। अब सवाल यह उठ रहा है कि क्या छब्बीस जनवरी में के दिन tractor rally के बाद कोई बवाल होने वाला है? उसके सारे संकेत तो यही बता रहे हैं, क्योंकि जो करार हुआ, करार ये हुआ कि कुल तीन रूट्स के ऊपर इन किसान संगठनों को tractor rally निकालने की अनुमति दी गई। यह अनुमति, ये जो एनओसी दी गई है, इसके साथ-साथ सैंतीस प्रतिबंध, सैंतीस शर्तें वो लगाई गई हैं। इसमें कई सारी शर्तें हैं, जैसे कि आप लाउडस्पीकर का इस्तेमाल नहीं कर सकते, नारेबाजी नहीं कर सकते, कोई हथियार लेके नहीं जा सकते। सिर्फ पांच हजार ट्रैक्टर्स को ही दिल्ली के अंदर घुसने की इजाजत दी गई है। लेकिन किसान संगठन ये कह रहे हैं कि हम तो लाखों आ गए हैं, किसको रोका जा सकता है, ये सारे लोग जाएंगे तो यहीं पर टकराव होगा। दिल्ली पुलिस ने अभी घोषणा की है कि अगर जिन शर्तों पे ये एनओसी दी गई, ये इजाजत दी गई है, अगर उसका उल्लंघन होता है तो वो कार्रवाई करेंगे। अब कार्रवाई करेंगे तो हिंसा भड़केगी, अब हिंसा भड़केगी तो दंगे भड़केंगे, तो कई सारी चीजें लगातार इसमें होती चली जाएंगी। और तो और जो धमकी दी गई है किसान संगठनों के द्वारा, जैसे गाजीपुर के ऊपर राकेश टिकैत बैठे हुए हैं, उनकी जो रूट तय की गई है कि जिस जगह पे अभी वो बैठे हुए हैं वहां से वो गाजीपुर जाएंगे और गाजीपुर के बाद वहां जो गोल चक्कर है वहां से वो राइट टर्न लेंगे और आनंद विहार होते हुए सीमापुरी के बॉर्डर के पास जाएंगे, वापस मोहन नगर की तरफ जाएंगे और मोहन नगर से आगे ये दासना तक जाएंगे और वापस मेरठ एक्सप्रेसवे के जरिए वापस उसी जगह पे चले आएंगे जहां पे ये खुद अभी बैठे हुए हैं। लेकिन राकेश टिकैत ने ये कहा है कि ये रूट हमें पसंद नहीं है, ये रूट हम नहीं मानेंगे, हम अक्षरधाम तक जाएंगे। अब अक्षरधाम तक अगर आप जाएंगे तो फिर आप तो फिर लक्ष्मी नगर की तरफ भी भागेंगे, आप तो फिर ईस्ट दिल्ली के दूसरे इलाकों में भी जाएंगे और अगर पुलिस रोकेगी तो बवाल मचेगा। तो कहने का मतलब यह है कि आपने तो भरोसे पे रख के अगर तो आपने इजाजत नहीं दी होती और इजाजत दी तो इस बात को सुनिश्चित आप करते कि ये लोग उन वायदों के ऊपर कायम रहते। आपने एनओसी दी और इन्होंने फौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने आंदोलन का एक्सटेंशन कर दिया। ये इस देश में आंदोलन करने की जो परिपाटी है उसका साफ-साफ उल्लंघन है। अगर कोई भी संगठन, कोई भी लोग आंदोलन करते हैं तो आंदोलन के दौरान किसी नए आंदोलन की घोषणा ये करना एक अपने आप में अनएथिकल माना जा रहा है। लेकिन ये तो शुरू से इस बात को करते चले आ रहे थे, ये सरकार को समझ में नहीं आया, क्या आईबी को समझ में नहीं आया, पुलिस को समझ में नहीं आया कि ये तो लगातार अपने प्रोग्राम का एक्सटेंशन करते चले जा रहे थे, बातचीत भी कर रहे थे और नए नए प्रोग्राम्स भी बना रहे थे। तो ये अपने आप में बता रहा है कि जो लोग भरोसे के लायक नहीं हैं उन पे भरोसा नहीं करना चाहिए। ये तो मैंने सिर्फ गाजीपुर की बात की, यही बात सिंधु बॉर्डर के पास भी जो किसान नेता हैं वो ये कह रहे हैं कि वो इस रास्ते से खुश नहीं है, हमने कुछ और मांगा था लेकिन जो परमिशन मिला है वो कुछ और है, हम तो अपने बनाए हुए तय किए हुए रास्ते पे ही जाएंगे। मतलब देश की सुरक्षा, दिल्ली के अंदर कानून व्यवस्था, लोगों की जानें, ये इनके जिद के सामने कुछ भी नहीं है, नगण्य है। और मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ किसान संगठनों और उनके वादा खिलाफी का ही मसला नहीं है। दरअसल होम मिनिस्टर की तरफ से एक खुफिया रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें यह अंदेशा बताया गया है कि Republic Day सेलिब्रेशन के दौरान लोन वुल्फ अटैक हो सकता है। ये लोन वुल्फ अटैक क्या है कि कोई भीड़ के अंदर घुस जाए, कोई एक शख्स खुद को उड़ा ले, ये आत्मघाती हमला भी हो सकता है, बम विस्फोट भी हो सकता है। अकेले जिसका किसी से कोई मतलब नहीं होगा, वो बीच में घुस के वो कोई बहुत बड़े आतंकी हमले को अंजाम दे सकता है। उस रिपोर्ट में यह बताया जा रहा है कि किस तरीके से सीए के बाद से पीएफआई हिंदुस्तान के मुस्लिम युवाओं को रेडिकलाइज कर रहा है और ये रिपोर्ट को लेकर पूरी सुरक्षा एजेंसियां वो चौकन्ना हो गई है। मतलब ये कि किसान संगठनों को ये समझ में आना चाहिए कि किस तरीके से देश के दुश्मन हिंदुस्तान को तबाह और बर्बाद करने की प्लानिंग कर रहे हैं। इस इन, इन लोगों का तो अब तक उस तरह का कोई स्टेटमेंट तक नहीं आया है जिसमें जो कनाडा और यूके में बैठे हुए इनके आका खालिस्तानी संगठनों के जो नेता हैं, जो लगातार वीडियो बना बना करके जो भेज रहे हैं कि खालिस्तान के नारे लगाना, और इसलिए उस सैंतीस शर्तों में दिल्ली पुलिस ने कहा कि कोई नारेबाजी नहीं होगी। यह भी कहा गया कि भाई वहां पे खालिस्तान का झंडा लगाना, इस सैंतीस शर्तों में यह भी है कि इंडियन फ्लैग के अलावा आप एक अपने किसान संगठन का झंडा रख सकते हैं, उसके अलावा कोई तीसरा झंडा नहीं होना चाहिए। मतलब ये दिल्ली पुलिस सरकार किसान संगठनों को मिन्नतें कर रही है, मना रही है, लेकिन इन किसान संगठनों का एक जिसको जो कह सकते हैं बर्ताव देखिए। वहां से कहा जा रहा है कि लाल किले के ऊपर खालिस्तान का झंडा फहरा दो, यह इनाम मिलेगा। कोई ये कह रहा है कि बिजली उड़ा दो, उसके लिए इनाम मिलेगा। पूरे दुनिया भर में जहां जहां भारत की एम्बेसी है वहां पे प्रदर्शन कल होंगे, लेकिन इन किसान संगठनों के मुंह से एक शब्द नहीं निकला। सिंधु बॉर्डर हो, गाजीपुर बॉर्डर हो, हर जगह प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ गंदी गंदी बातें लिखी हुई हैं, पोस्टर्स बनाए जा रहे हैं, सोशल मीडिया में कैंपेन चलाया जा रहा है। पता चल रहा है कि 308 फेक Twitter अकाउंट जिसको ये लोग खुशी खुशी रिट्वीट कर रहे हैं, मुहिम चला रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि कोई बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। मालूम चल रहा है कि ये सब पाकिस्तान के द्वारा वो प्रचारित किया जा रहा है। ये ये सारे जो नारे, ये मीम्स, ये जो बन रहे हैं वो पाकिस्तान रावलपिंडी से बना करके सोशल मीडिया में डाला जा रहा है। और यहाँ पे कांग्रेसी और आम आदमी पार्टी और किसान संगठन के ये वामपंथी लेफ्ट लिबरल कबाल के लोग उसे ट्रेंड करवाने में जुटे हुए हैं। मतलब यह है कि हिंदुस्तान के दुश्मन साजिश पे साजिश रच रहे हैं और किसान संगठनों की तरफ से एक शब्द इन लोगों के खिलाफ नहीं निकल रहा है। तो लोग पूछेंगे कि भाई इन लोगों के बीच रिश्ता क्या है? ऐसी क्या बात है कि खालिस्तानी लीडर जो कनाडा से बैठ करके जहर उगल रहा है, उनके खिलाफ आप एक शब्द नहीं बोल सकते? सवाल ये पूछा जा रहा है भाई पाकिस्तान से इस सारी चीजों को मैनेज किया जा रहा है, सोशल मीडिया, उसके खिलाफ आप कुछ बोल नहीं सकते। और बोलना तो दूर, उन्हें कंडेम करना तो दूर, आप एक के बाद एक ऐसे प्लान्स को सामने लेकर के आ रहे हैं जिसका मकसद सिर्फ एक है कि एन केन प्रकारेन किसी भी तरीके से दिल्ली के अंदर दंगा भड़क जाए, हिंसा भड़क जाए। क्योंकि अगर आप देखिए कि परमिशन तो इन्हें सिर्फ कल एक दिन के लिए 26 जनवरी को दोपहर 12 बजे से 5 बजे तक के लिए अनुमति दी गई है tractor rally की। 5000 ट्रैक्टर लेकर के ये लोग रैली कर सकते हैं। इस पे इन्होंने एग्री किया, इस पे इन्होंने साइन किया, लेकिन जैसे ही उन्हें एनओसी मिलता है, परमिशन मिलता है, ये उस पूरे वादे को ही जो है वो डस्टबिन में डाल देते हैं और नए प्लान्स जो है वो बनाना शुरू कर देते हैं। मैं आपको बता दूं, किसान संगठनों ने साफ-साफ कहा है कि वो अब यहां से जाने वाले नहीं हैं। ये जो ट्रैक्टर्स चले आ रहे हैं, खबर आ रही है कि बागपत में किसान संगठनों के इन ट्रैक्टर्स ने बैरिकेड को तोड़ दिया, पुलिस के साथ वहां पे झड़प हुई है, लेकिन फिर भी वो चले आ रहे हैं और चले आ रहे हैं। तो इन लोगों ने तो ये कहा कि हम रैली करेंगे, फिर वापस ट्रैक्टर्स अपने अपने घर चले जाएंगे। अब जब परमिशन मिल गई तब ये कह रहे हैं कि हम तो नहीं जाने वाले, हम तो यहीं रुकेंगे, आगे एक तारीख को हम Parliament का घेराव करेंगे। अब पुलिस इन्हें रोकेगी। अब सवाल ये उठ रहा है कि इसे कैसे हैंडल किया जाए। जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, इस वक्त अमित शाह जी के घर के अंदर, गृह मंत्री के घर में एक हाई लेवल मीटिंग चल रही है कि कैसे सुरक्षा थ्रेट जो अचानक से दिल्ली के ऊपर आया है इस किसान संगठनों के द्वारा, ये जो लोन वुल्फ अटैक के द्वारा ये तमाम जो साजिशें रची जा रही है, इससे कैसे निपटा जाए। इस मीटिंग के में गृह मंत्री के साथ साथ गृह सचिव भी हैं, आईबी के चीफ भी हैं, पुलिस अधिकारी भी हैं और वहां पे कुछ योजना बनाई जा रही है। कहने का मतलब यह है कि जो लोग अन्नदाता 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 करके इन्हें किसान समझ रहे थे, जो लोग ये कह रहे थे कि ये तो बेचारे गरीब किसान हैं जो अपनी हक की लड़ाई के लिए, अपनी अधिकार के लिए यहां पे आंदोलन कर रहे हैं, ये तो पाकिस्तान और खालिस्तानियों और देशद्रोहियों के हाथ में नाचने वाले ये कठपुतली बन गए हैं। क्योंकि देश का किसान इस तरीके से 26 जनवरी के दिन दिल्ली में कोहराम मचाने कभी नहीं पहुंचता। सरकार की तरफ से कई बार यह गुजारिश की गई कि अगर आपको tractor rally निकालनी ही है, 26 जनवरी के अलावा किसी और दिन निकालें, ये क्यों नहीं इनसे पूछा जाना चाहिए कि ये क्या कोऑर्डिनेशन है कि पूरी दुनिया में जब हिंदुस्तान Republic Day मना रहा होगा तो खालिस्तान वाले उधर अनाउंस करते हैं कि हम दुनिया भर के जो इंडियन एम्बेसीज है वहां पे हम प्रदर्शन करेंगे, और आप उसी दिन उसको कोऑर्डिनेट करते हुए ये बताने के लिए कि पूरी दुनिया भर में जो सिख रह रहे हैं वो हिंदुस्तान की सरकार से की जायती से जो है वो परेशान हैं। और इसमें कई सारे जो मासूम किसान हैं जिनको बरगलाया गया है कि तुम्हारी जमीन चली जाएगी, कॉरपोरेट आ जाएगा, कई सारी चीजें अब चल रही हैं। वैसे इस बात को लेकर CapitalTV पे हम लगातार कह रहे थे कि ये वामपंथी हैं, ये राजनीतिक दल के चट्टे बट्टे हैं जो आंदोलन करने नहीं दिल्ली में कोहराम मचाने आए हैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने शाहीन बाग को अंजाम दिया था और शाहीन बाग के बाद दिल्ली के अंदर दंगे भड़काए थे, तिरपन लोगों की जान ली थी। ये फिर वापस दिल्ली में वही कोहराम मचाने आए हैं। सरकार ने इन पे भरोसा करके बहुत बड़ी गलती की है। अब ऊपर वाले से ही प्रार्थना करनी चाहिए कि सद्बुद्धि आए और कल शांति से और आगे आने वाले दिनों में शांति से ये बवाल खत्म हो। हमारी नज़र इस tractor rally पे बनी हुई है। आप देखते रहिए CapitalTV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।